नमत्कार दोस्तो मैं हूं सीमा बोरा दोस्तो बहुत से लोग चक्कर आने की समस्या से ग्रशीत रहते हैं आजकल की इस मॉडरन लाइब स्टाइल में चक्कर आना सीड़ दर्द जैसी समस्या एक आम समस्या होती है और यह हर वर्ग के व्यक्तियों में यह समस्या देखने को मिलती है आप योग को अपना कर स्वस्त जीवन जी सकते हैं और इस चकर आने जैसी समस्या से निजात पास सकते हैं आईए देखते हैं कि चक्कर आने को दूर करने वाले इन योगा भ्यासों को कैसे प्रैक्टिस किया जाता है दोस्तों चक्कर आने की समसिया मस्तिक से जुड़ी कोई समसिया हो सकती है दोस्तो सिर में चक्कर आना या फिर सिर में भारी पन, सीर दर्द, वर्टिकों की समस्या को दूर करने के लिए सबसे पहला योगा भ्यास हम करेंगे कंध संचालन इसे करने के लिए आप ऐसे पदमासन पर बैठ कर कमर गर्धन बिल्कुल सीधी रखते हुए आपने अपने दोनों हाथों को अपने कंधों के पार्स भागों में ऐसे फैला लेते हैं इसके बाद आपने दोनों हाथों को अपने कंधों के उपर ऐसे रख लेते हैं इसके बाद आपने ऐसे इस अभ्यास को प्रैक्टीज करना है इस इस्तिती में आपकी कमर गर्धन बिल्कूल सीधी रहे ऐसे आपने अपनी तोनों कोहनियों को गोल गोल घुमाना है ऐसे आप इसे दस बार प्रैक्टिस कीजिए जितना बड़ा आप राउंड बना सकते हैं राउंड बनाईए और अपनी दोनों कोहनियो को मिलाते हुए अपने दोनों हाथों को अपने कान के पास से ऐसे ले जाते हुए राउंड बनाईए पहले ऐसे कीजिए फिर इसके विपरीद दिशा में इसे आप प्रेक्टिस कीजिए इसे करने से डिजिनेस, वटीको, सिरमें भारीपं जैसी समस्याएं दूर होती हैं जिन लोगों को कंधों में जकड़न की समस्या होती हैं वह भी इस अभ्यास को करने से दूर होती हैं दोस्तों चकर आना वटी को फिर में भारी पन इसे दूर करने के लिए हम लेश का भ्यास करेंगे ससांक आसन इसे करने के लिए आप ऐसे बजरासन पर बैड़ जाईए इसके बाद आप अपने दोनों घुतनों को ऐसे फैला लेंगे जितना आप फैला सकते हैं और दोनों अपनी छोड़ी को जमीन पर इसपर्श करते हैं एक आराम दायक अउधी के लिए तीस से किन पहले ऐसे ही मेंटेम करके रखें फिर दो मीनट आप आराम दायक इस्तिती में रह सकते हैं ससांक आसन जो लोग जिन लोगों को सिर्दर्द ठकान मांसिक तनाव और साथ जैती स तमस्याओं से ग्रशित रहते हैं उनके लिए यह ससांक आसन बहुत ही सरल और सहज आसन है फिर स्वास अंदर भड़ते हुए धिरे धिरे प्राइमरी स्टेज में आ जाते हैं ऐसे ही इस ससांक आसन को आप चार से पांच बार मेंटेन करके प्रेपीज कीजिए जो लोग च दोस्तों चकर आना वर्टी गोड और सिर में एक त्रह के भारीपन को दर्शाता है इसे दूर करने के लिए हम नेस्ट भ्यास करेंगे मरजारी आसन इसे करने के लिए आपने ऐसे बजराचना में बैड़ जाना है इसके बाद ऐसे अपने घुतनों के बल खड़े हो जाते ह में ऐसे आते हैं अपने दोनों हथेलियों के बीट एक से डेर फिट का ऐसे इस पेस रख लेते हैं इसके बाद आपने सबसे पहले लंबी गहरी स्वांस अंदर भरते हुए अपने सीर को ऐसे उपर की तरफ ले जाए और इस स्थिति में आपकी स्पाइन नीचे की तरफ स्वांस भड़ते हुए ऐसे उपर को देखा स्वांस छोड़ते हुए ऐसे नीचे की तरफ किया इसे करने से सीरदर्द ठकान तनाव मांसिक तनाव और साथ जैसी समस्त समत्याई दूर होती है करने से दूर होती है हमारे श्रीर को फिट रखने के लिए यह अधिक योगी होता है तो मरजारी आसन बहुत ही अधिक उपयोगी होता है अगर आप इसे सुबह उपकर डिश्टर पर प्रैक्टिस करते हो तो इससे आपका सिरीर एक्टिव और एनर्जेक्टिक बनता है और आलेश श्रणभर में दूर होता है ऐसे ही सभ्यास को आप आठ से दस बार प्रैक्टिस कीजिए इसके बाद आप चाइल्ड पोज में रिलैक्स करेंगे दोस्तों दीजीनेस, वर्टिको सिर में एक त्रोह के भारीपन को दर्साता है और यहर वर्टिको की समस्या हमारे ब्रेन से समबंधी कोई समस्या हो सकती है इन अभ्यासों के रेगुलर प्रैक्टिस करने से हमें नेर्वस सिस्टम समस्याएं दूर होती है इसलिए आप अपने 10 से 15 मिनट एवरी डे निकालिए और इन योगा भ्यासों को प्रैक्टिस कीजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद मेरा यह वीडियो पसनाई से लाइक कीजिए अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद